दोस्तों, क्या आप अपने पैन कार्ड के नेम को अपडेट करना चाहते हैं? तो नमस्कार, मैं भीम यादव। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप ऑनलाइन खुद से ही अपने पैन कार्ड के नेम को किस तरीके से आसानी से अपडेट कर सकते हैं। उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें, साथ में आ रहे बेल आइकन को दबाकर ऑल पर टिक कर दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों, यहां पर हमने गूगल क्रोम ओपन कर लिया है। सर्च बार में टाइप करना है पैन कार्ड, लिखकर हम सर्च करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। सबसे ऊपर ही आपको पैन कार्ड एनएसडीएल देखने को मिल जाता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन, तो यहाँ पर सबसे पहले एप्लीकेशन टाइप पर क्लिक करेंगे और चेंज ऑफ करेक्शन पर क्लिक करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर हमें कैटेगरी चूज़ करना होगा, तो प्लीज़ सिलेक्ट पर क्लिक करेंगे और इंडिविजुअल सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद हल्का सा ऊपर, तो यहाँ पर टाइटल चूज़ करना होगा, श्री श्रीमती कुमारी, तो श्री पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर हमें जो कि नेम फिल करना है, तो सबसे पहले हम फर्स्ट नेम फिल करेंगे, फिर मिडिल नेम फिल करेंगे, फिर लास्ट नेम फिल करेंगे। तो चलिए हम अपना फर्स्ट नेम फिल कर देते हैं, इसके बाद मिडिल नेम फिल कर देते हैं, इसके बाद अपना लास्ट नेम फिल कर देते हैं। इसके बाद नीचे हमें अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करना है, तो चलिए हम अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल कर देते हैं। इसके बाद ईमेल आईडी फिल कर देते हैं। इसके बाद अपना एक मोबाइल नंबर फिल कर देते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमने अपना मोबाइल नंबर फिल कर दिया। अब सिटीज़न ऑफ इंडिया पर यस पर क्लिक करेंगे और अपना पैन कार्ड नंबर फिल करेंगे। तो यहाँ पर हमने अपना पैन कार्ड नंबर फिल कर दिया। इस कैप्चे को कैप्चे बॉक्स में फिल करेंगे, हल्का सा ऊपर करेंगे, सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करते ही यहाँ पर हमें एक टोकन नंबर मिल जाता है, जिसका हमें स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना है, क्योंकि ये हमें आगे काम आ सकता है। तो यहाँ पर आप इसे लिख कर भी रख सकते हैं। इसके बाद continue with PAN application form पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हमें चार स्टेप पर जो कि पेन एप्लीकेशन कंप्लीट करना है। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिल जाता है। एक है submit digitally through e K Y C and e sign paperless. तो यहाँ पर दोस्तों हम PAN card mein name को जो अपडेट करने वाले हैं वो ई के वाई सी के माध्यम से ही करने वाले हैं, तो हम फर्स्ट वाले पर ही क्लिक रहने देंगे। अब यहाँ पर दोस्तों हल्का सा ऊपर करेंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है Aadhaar number only for individual. यहाँ पर एंटर आधार लास्ट फोर डिजिट, तो हम अपने आधार कार्ड का लास्ट का फोर डिजिट यहाँ पर फिल करेंगे। इसके बाद यहाँ पर नीचे हमें प्लीज़ सिलेक्ट पर क्लिक करना है और यस पर क्लिक कर देना है। हल्का सा ऊपर करेंगे। यहाँ पर अब हमें कुछ भी नहीं करना है, नीचे आएंगे।
यहाँ पर हमें अपना डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है, इसके बाद जेंडर सेलेक्ट करना है और प्लीज़ सेलेक्ट जेंडर पर क्लिक करके मेल फीमेल जो भी हैं वो सिलेक्ट कर देना है। हल्का सा ऊपर करेंगे, यहाँ पर हमें अपने फादर का नेम फिल करना है। Father first name, father middle name और फादर लास्ट नेम हमें यहाँ पर फिल करना होगा। तो चलिए हम अपने फादर का नेम भी फिल कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने Father Name फिल कर दिया। अब नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हम सेकंड स्टेप पर पहुँच जाएंगे। हल्का सा ऊपर करेंगे, यहाँ पर हमें कुछ भी नहीं करना है। अब नीचे आएंगे, यहाँ पर कंट्री चूज़ करेंगे। तो यहाँ पर हम इंडिया सिलेक्ट करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पर आप एसटीडी कोड फिल करेंगे। आपका मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी ऑटोमेटिक फिल आ रहा है। हल्का सा ऊपर करेंगे, यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम थर्ड स्टेप पर पहुँच चुके हैं। अब यहाँ पर आपको प्रूफ ऑफ पेन, तो यहाँ पर कॉपी ऑफ पेन पर क्लिक करना होगा। अब यहाँ पर दोस्तों आपको सिलेक्ट पर क्लिक करना है और हिमसेल्फ फर्स्ट वाला ऑप्शन सिलेक्ट कर देना है। नीचे आपको सिंपल एक लिख देना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा हुआ है नंबर ऑफ डॉक्यूमेंट, आप कितने डॉक्यूमेंट दे रहे हैं, तो यहाँ पर हम एक डॉक्यूमेंट दे रहे हैं। इसके बाद नीचे हमें प्लेस लिखना है, तो हम अपना प्लेस यहाँ पर लिख देंगे। इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। Aadhaar number, enter Aadhaar first eight digit. तो यहाँ पर अब हमें आधार कार्ड के आगे के एट डिजिट फिल करने हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, नीचे आना है और अपनी डिटेल को अच्छे से चेक कर लीजिएगा। अब यहाँ पर दोस्तों अगर आपकी डिटेल कहीं भी मिसमैच हो तो एडिट पर क्लिक करके आप एडिट कर सकते हैं। हमारी डिटेल ओके है तो हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड पर क्लिक करते ही यहाँ पर हमारे पास पेमेंट ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर हम ऑनलाइन पेमेंट करना चाहते हैं तो हम ऑनलाइन पेमेंट पर क्लिक करेंगे। हल्का सा ऊपर करेंगे। यहाँ पर देखिए दोस्तों हमें एक सौ छः रुपये नब्बे पैसे की पेमेंट करना है। हल्का सा ऊपर करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे और प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड टू पेमेंट पर क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। पे कंफर्म पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों हम Paytm, debit card, credit card, Bhim UPI, net banking के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। हम पेटीएम के जरिए पेमेंट करना चाहते हैं, अपना मोबाइल नंबर फिल करेंगे और प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगी, वह ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। वेरीफाई करते ही यहाँ पर हम पेटीएम पेमेंट बैंक के थ्रू अपना पासकोड डालेंगे और पे पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों पे पर क्लिक करते ही अब यहाँ पर हमें वेट करना होगा, कम से कम एक मिनट का भी समय लग सकता है। तो यहाँ पर आप वेट करिएगा, पेज को रिफ्रेश मत करिएगा।
तो यहाँ पर देखिए पेमेंट सक्सेसफुल, हमारी पेमेंट सक्सेसफुल हो चुकी है। अब हम कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। कंटिन्यू पर क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। हल्का सा ऊपर करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे, हल्का सा ऊपर करेंगे और ऑथेंटिकेशन पर क्लिक करेंगे। ऑथेंटिकेट पर क्लिक करते ही कंटिन्यू विथ ई के वाई सी पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपके आधार से रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी, वह ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे और सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करते ही कंटिन्यू विथ ई साइन, अब हमें यहाँ पर ई साइन करना होगा। तो ई साइन पर क्लिक करते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर सबसे ऊपर ही आपको एक्सेप्ट करना होगा और अपना वर्चुअल आईडी या आधार नंबर फिल करना होगा। तो चलिए हम अपना आधार नंबर फिल करते हैं और सेंड ओटीपी पर क्लिक करते हैं। सेंड ओटीपी पर क्लिक करते ही हमारे आधार से रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी, वह ओटीपी यहाँ पर फिल करेंगे और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करेंगे। तो दोस्तों वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करते ही हमारी ओटीपी वेरीफाई हो जाएगी और हमारा एप्लीकेशन सक्सेसफुल सबमिट हो चुका है। दोस्तों इस एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए आपसे पासवर्ड मांगा जा रहा है, तो पासवर्ड में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ फिल करना है बिना किसी स्पेस के, जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा है। तो चलिए हम अपना पासवर्ड फिल करके ओके पर क्लिक करते हैं और अपने एप्लीकेशन फॉर्म को ओपन कर लेते हैं। तो ओके पर क्लिक करते ही हमारा फॉर्म हमारे सामने आ जाएगा, जिसे हम डाउनलोड करके रख सकते हैं या फिर प्रिंट करके भी रख सकते हैं, या फॉर्म हमें कहीं भी भेजने की ज़रूरत नहीं होती है। तो दोस्तों अब हमें कुछ भी नहीं करना है, 10 से 15 दिन वेट करना है, हमारा पैन कार्ड हमारे घर पर बाई पोस्ट के जरिए भेज दिया जाएगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने देखा कि आप इस तरीके से खुद ही अपने पैन कार्ड के नेम को आसानी से अपडेट कर सकते हैं अपने आधार कार्ड ई के वाई सी के माध्यम से। आज की वीडियो में बस यही जानकारी आपके साथ शेयर करनी थी। उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक करके अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि उन तक भी ये जानकारी पहुंच सके। मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।